हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का science fighter classes के इस डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। आज की इस क्लास के माध्यम से हम राजस्थान में प्रजामंडल आंदोलनों को विस्तार से पढ़ने वाले हैं। आप सभी जानते हैं कि प्रजा शब्द का उपयोग राजतंत्रात्मक शासन के लिए होता है, जबकि जनता शब्द का उपयोग लोकतंत्रात्मक शासन में होता है। इसका मतलब ये आंदोलन उस जगह का है जहां राजा शासन किया करते थे, यानी कि प्रजामंडल आंदोलन राजस्थान में देसी रियासतों का आंदोलन है। और इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य की हम बात करें तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य था जो देसी रियासतें थी राजस्थान में, उन देसी रियासतों में उत्तरदायी शासन की मांग, वेरी इंपॉर्टेंट, उत्तर उत्तरदायी शासन की मांग करना इस प्रजामंडल आंदोलनों का मुख्य उद्देश्य था। और याद रखें, कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन 1938, कांग्रेस का जो हरिपुरा अधिवेशन है वो कब होता है? 1938 ईस्वी में होता है, जिसके अध्यक्ष जो है वो किसे बनाया जाता है? सुभाष चंद्र बोस को। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन का अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? सुभाष चंद्र बोस को। इस अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस ने अत्याचारों के विरुद्ध आंदोलन करने की घोषणा की। इस प्रकार से 1938 ईस्वी में सर्वाधिक प्रजामंडलों की स्थापना होती है। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में 1931 से ही प्रजामंडल बनने शुरू हो गए थे, लेकिन सर्वाधिक प्रजामंडल जो है वो कब बनते हैं? 1938 ईस्वी में। इस प्रकार से सबसे पहले हम पढ़ेंगे जयपुर प्रजामंडल। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपको दिया गया है, जमनालाल बजाज ने जयपुर में चरखा संघ की स्थापना कब की? ऑप्शन आपको दिए गए हैं 1920, 1925, 1927, 1938। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी 1927। दोस्तों, जयपुर रियासत में जन जागरण का श्रेय जो है वो किसको जाता है? अर्जुन लाल सेठी को। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। जयपुर रियासत में या जयपुर में जन जागरण का जो श्रेय है वो किसको जाता है? अर्जुन लाल सेठी को जाता है। अर्जुन लाल सेठी की हम बात करें तो ये जयपुर रियासत में चोमू ठिकाने के ठाकुर के सचिव हुआ करते थे, लेकिन बाद में अर्जुन लाल सेठी ये नौकरी छोड़ देते हैं। उसके बाद जयपुर राज्य के राजा माधो सिंह द्वितीय, उस समय जयपुर राज्य के या जयपुर रियासत के जो राजा थे वो कौन थे? माधो सिंह द्वितीय थे, जिन्होंने अपनी नौ दासियों के लिए एक जैसे महल बनाए थे जयपुर में। उसी माधो सिंह द्वितीय ने इन्हें अपना दीवान बनाने के लिए आमंत्रित किया। तो अर्जुन लाल सेठी का ये एक डायलॉग याद रखना, यदि अर्जुन लाल नौकरी करेगा तो अंग्रेज़ों को देश से बाहर कौन निकालेगा, ये कहते हुए उन्होंने दीवान की नौकरी छोड़ दी। आगे चल करके 1907 ईस्वी में अर्जुन लाल सेठी ने अजमेर में जैन शिक्षा समिति की स्थापना की। वेरी इंपॉर्टेंट, जैन शिक्षा समिति आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। जैन शिक्षा समिति की जो स्थापना है वो कब की जाती है? 1907 में की जाती है। और कहाँ पे की जाती है? अजमेर में। किसके द्वारा? अर्जुन लाल सेठी के द्वारा। इस जैन शिक्षा समिति की स्थापना 1907 में हुई, लेकिन 1908 में इसका जो कार्यालय है वो अजमेर से जयपुर स्थानांतरित कर दिया गया। इससे भी ज़्यादा आपको याद रखना है, 1908 में जयपुर में एक स्कूल खोला जाता है अर्जुन लाल सेठी के द्वारा, और उस स्कूल का जो नाम है वो क्या रखा गया? वर्धमान विद्यालय। वेरी इंपॉर्टेंट, जयपुर में वर्धमान विद्यालय की जो स्थापना है वो कब की जाती है? 1908 ईस्वी में। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। और इसकी जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई? अर्जुन लाल सेठी के द्वारा। लेकिन याद रखें ये क्रांतिकारियों की पाठशाला थी, यहाँ पे क्रांतिकारी जो है वो तैयार किए जाते थे, तो वर्धमान विद्यालय एक क्रांतिकारियों की पाठशाला थी। उन दिनों विजय सिंह पथिक खरवा के ठाकुर गोपाल सिंह के साथ मिलकर के धन जुटाने का प्रयास कर रहे थे, क्योंकि 21 फरवरी 1915 ईस्वी को 21 फरवरी 1915 ईस्वी को संपूर्ण देश में सशस्त्र क्रांति होनी थी। 21 फरवरी 1915 को पूरे देश में सशस्त्र क्रांति करनी थी। इसके लिए अर्जुन लाल सेठी ने भी 1913 ईस्वी में बिहार के आरा जिले में निमाज नामक स्थान पर धन लूटने के चक्कर में एक जैन महंत की हत्या कर दी, जिसे निमाज आरा हत्याकांड कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, 1913 ईस्वी में आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, निमाज आरा हत्याकांड जो है वो कब होता है? 1913 ईस्वी में। इस हत्याकांड में कौन-कौन शामिल था? वेरी इंपॉर्टेंट, काफ़ी बार पूछा गया है। निमाज आरा हत्याकांड में कौन-कौन शामिल था, तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं अर्जुन लाल सेठी, इसके अलावा मोतीचंद, अर्जुन लाल सेठी के अलावा मोतीचंद इस हत्याकांड में शामिल थे। इसके अलावा आप नोट कर सकते हैं विष्णुदत्त, सभी इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के लिए, विष्णुदत्त, जोरावर सिंह, जयचंद, माणिकचंद और शिवनारायण, ये सभी निमाज आरा हत्याकांड से जुड़े हुए हैं। इस मुकदमे में अर्जुन लाल सेठी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और तमिलनाडु के वेल्लूर जेल में रखा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। अर्जुन लाल सेठी को गिरफ्तार करके निमाज आरा हत्याकांड के दौरान अर्जुन लाल सेठी को गिरफ्तार कर लिया जाता है और कहाँ पे रखा जाता है? तमिलनाडु के वेल्लोर जेल में रखा जाता है। और सात साल की सज़ा के बाद 1919 ईस्वी में अर्जुन लाल सेठी को रिहा कर दिया जाता है। 1913 में गिरफ्तार होते हैं और 1919 ईस्वी में इनको रिहा कर दिया जाता है। इसके अलावा इस हत्याकांड से संबंधित मोतीचंद को फांसी की सज़ा होती है। वेरी इंपॉर्टेंट, निमाज आरा हत्याकांड में फांसी की सज़ा किसे होती है? मोतीचंद को होती है, जबकि अर्जुन लाल सेठी को सात वर्ष का कारावास हुआ था। इसके अलावा आप नोट कर सकते हैं जोरावर सिंह और जयचंद फरार हो जाते हैं, जबकि माणिकचंद और शिवनारायण, वेरी इंपॉर्टेंट, माणिकचंद और दूसरा आप यहाँ से नोट करें शिव नारायण। माणिकचंद और शिव नारायण जो है वो क्या बनते हैं? सरकारी गवाह बनते हैं। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। इस मामले में सरकारी गवाह कौन बनते हैं? माणिकचंद और शिवनारायण। 1919 में जेल से रिहा होने के बाद अर्जुनलाल सेठी पर अन्य मामलों में भी केस चल रहे थे, जिसके कारण इन्होंने अपना नाम बदलकर और इन्होंने अपना नाम क्या रखा? करीम खान। अर्जुनलाल सेठी ने अपना नाम बदल करके क्या रखा? करीम खान रखा और अपना नाम बदल करके ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह के पास बच्चों को उर्दू पढ़ाने का काम शुरू कर दिया। इसके अलावा अर्जुनलाल सेठी की दो किताबें भी हैं जो एग्जाम में काफ़ी बार पूछी गई हैं, उनको आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। एक है स्त्री मुक्ति, वेरी इंपॉर्टेंट, और दूसरी जो किताब है इनकी वो है शूद्र मुक्ति। दोनों ही किताबें किसके द्वारा लिखी गई हैं? अर्जुनलाल सेठी के द्वारा लिखी गई हैं। जबकि मदन पराजय, वेरी इंपॉर्टेंट, मदन पराजय, इसके अलावा आप नोट कर सकते हैं महेंद्र कुमार और पासर वैयग, इनके द्वारा लिखे गए नाटक हैं। तो ये नाटक जो है वो किसके द्वारा लिखे जाते हैं? अर्जुनलाल सेठी के द्वारा। आप दोबारा इनको यहाँ से नोट कर सकते हैं, मदन पराजय, महेंद्र कुमार और पासर वैयग, ये अर्जुनलाल सेठी के द्वारा लिखे गए नाटक हैं। इस प्रकार से अर्जुनलाल सेठी के बारे में बेसिक सी जानकारियों को हमने पढ़ा। आगे आप नोट करें 1922 ईस्वी में, जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, 1922 ईस्वी में हिंदी को राजभाषा बनाने के लिए, वेरी इंपॉर्टेंट, हिंदी को राजभाषा बनाने के लिए जयपुर रियासत में आंदोलन चलाया गया। कब चलाया गया? 1922 ईस्वी में। किसके लिए चलाया गया? हिंदी को राजभाषा बनाने के लिए। और आगे चल करके 1927 ईस्वी में जमनालाल बजाज ने जयपुर में अखिल भारतीय चरखा संघ की स्थापना की। तो अखिल भारतीय चरखा संघ की स्थापना कब होती है? 1927 ईस्वी में। और किसके द्वारा की जाती है? जमनालाल बजाज के द्वारा। इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंट, 5 अप्रैल 1931 को जयपुर में मोतीलाल दिवस मनाया गया। वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। मोतीलाल दिवस जो है वो कहाँ मनाया जाता है? जयपुर रियासत में मनाया गया। और कब मनाया गया? 5 अप्रैल 1931 ईस्वी को। कौन सा दिवस मनाया गया? मोतीलाल दिवस। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी 1927। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। 1931 में जयपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की, जो राजस्थान का प्रथम व सबसे प्राचीन प्रजामंडल था? दोस्तों जयपुर प्रजामंडल जो है वो राजस्थान का प्रथम और सबसे प्राचीन प्रजामंडल है। इस प्रजामंडल की जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई, ये आपको पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं जमनालाल बजाज, कपूरचंद पाटनी, कांतिलाल चौथानी और हीरालाल शास्त्री। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number B, Kapurchand Patni. 1931 ईस्वी में कपूरचंद पाटनी के द्वारा जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की जाती है, जो राजस्थान का पहला व सबसे प्राचीन प्रजामंडल माना जाता है। आगे चल कर के पाँच साल बाद 1936 ईस्वी में, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 1936 ईस्वी में चिरंजीलाल मिश्र, कपूरचंद पाटनी और जमनालाल बजाज के द्वारा इस प्रजामंडल का पुनर्गठन किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, इसका जो पुनर्गठन है वो कब किया जाता है? 1936 ईस्वी में किया जाता है। किसके द्वारा? चिरंजीलाल मिश्र, कपूरचंद पाटनी और जमनालाल बजाज के द्वारा। और दो साल बाद 9 मई 1938 ईस्वी को, 9 मई आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 9 मई 1938 ईस्वी को जयपुर प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन होता है। वेरी इंपॉर्टेंट, जयपुर प्रजामंडल का जो प्रथम अधिवेशन है वो कब हुआ था? 9 मई 1938 ईस्वी को होता है। जिसका अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, इसका जो अध्यक्ष है वो किसे बनाया जाता है? जमनालाल बजाज को बनाया जाता है। जयपुर प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन 9 मई 1938 को हुआ। कहाँ पे होता है? जयपुर में होता है। और इसका अध्यक्ष किसे बनाया जाता है? जमनालाल बजाज को। जबकि याद रखें, इस अधिवेशन की जो मुख्य अतिथि थी वो कौन थी? कस्तूरबा गांधी। इस अधिवेशन की मुख्य अतिथि जो है वो कौन थी? कस्तूरबा गांधी इस अधिवेशन की मुख्य अतिथि थी। इस अधिवेशन के बाद जमनालाल बजाज को बंदी बना लिया जाता है, जिसका विरोध करते हुए गांधी जी ने कहा कि बजाज की गिरफ्तारी को हम राष्ट्रीय प्रश्न बना देंगे। ये शब्द किसके द्वारा कहे जाते हैं? महात्मा गांधी के द्वारा कहे जाते हैं जमनालाल बजाज की गिरफ्तारी पर। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number B, Kapurchand Patni. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, जयपुर प्रजामंडल आंदोलन के दौरान महिला सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? ऑप्शन आपको दिए गए हैं शारदा देवी, अंजना देवी, दुर्गा देवी और रत्ना शास्त्री। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C, Durga Devi. Jamnalal Bajaj की गिरफ्तारी के बाद गांधी जी के सुझाव पर जयपुर में महिला सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया गया और इसका जो नेतृत्व है वो किसके द्वारा किया गया? दुर्गा देवी के द्वारा किया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C, Durga Devi. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, 1940 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष के लिए किसे निर्वाचित किया गया? ऑप्शन आपको दिए गए हैं जमनालाल बजाज, कपूरचंद पाटनी, कांतिलाल चौथानी और हीरालाल शास्त्री। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number D, Hiralal Shastri. दोस्तों हीरालाल शास्त्री की बात करें तो ये जोबनेर के रहने वाले थे। कहाँ के रहने वाले थे? जोबनेर के रहने वाले थे। इनकी पत्नी का नाम रत्ना शास्त्री था। इनकी एक पुत्री थी जिसका नाम था शांताबाई, जिसका 12-13 साल की उम्र में आकस्मिक निधन हो जाता है, जिसकी याद में जो जीवन कुटीर नामक संस्था की स्थापना हीरालाल शास्त्री के द्वारा की गई थी, जिसका उद्देश्य था कमल वितरण करना, इसके अलावा दवाइयाँ वितरण करना, ये उद्देश्य था जीवन कुटीर संस्था का। लेकिन शांताबाई के निधन के बाद उसकी याद में इसका नाम बदल करके शिक्षा कुटीर कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? शिक्षा कुटीर कर दिया जाता है। और अब इसका उद्देश्य बालिकाओं को शिक्षा देना रखा गया। यही शिक्षा कुटीर आगे चल कर के वनस्थली विद्यापीठ कहलाई, जो कि निवाई टोंक में स्थित है। इस प्रकार से 1940 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष के लिए हीरालाल शास्त्री को निर्वाचित किया गया। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number D, Hiralal Shastri. और इसी साल 1940 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल का पंजीकरण भी किया गया। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, जयपुर प्रजामंडल का जो पंजीकरण है वो कब किया गया? 1940 ईस्वी में किया गया। और आगे चल कर के नवंबर 1941 ईस्वी में जयपुर प्रजामंडल का तीसरा अधिवेशन होता है। तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, जयपुर प्रजामंडल का तीसरा अधिवेशन कब होता है? नवंबर 1941 ईस्वी में होता है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number D, Hiralal Shastri. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको पूछा गया है। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान हीरालाल शास्त्री व जयपुर के प्रधानमंत्री जिनके बीच समझौता हुआ। तो जयपुर के कौन प्रधानमंत्री थे जिनके बीच ये समझौता हुआ? ऑप्शन आपको दिए गए हैं टी राघवाचार्य, मिर्जा इस्माइल, मथुरादास माथुर और राघवदास। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number B, Mirza Ismail. दोस्तों इस समय 1942 में जयपुर के महाराजा मानसिंह सेकंड थे और इसी समय अगस्त 1942 ईस्वी में, वेरी इंपॉर्टेंट आप नोट कर सकते हैं, अगस्त 1942 ईस्वी में बम्बई में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई। तो मानसिंह सेकंड को ये डर था कि मेरी रियासत में भारत छोड़ो आंदोलन ना हो जाए और इसी कारण सितंबर 1942 ईस्वी में इन्होंने एक समझौता किया जिसे जेंटलमैन एग्रीमेंट कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, क्या कहते हैं? Gentleman agreement. ये जो जेंटलमैन एग्रीमेंट है ये किसके मध्य हुआ, ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो जेंटलमैन एग्रीमेंट कब होता है? 1942 ईस्वी में होता है, सितंबर 1942 ईस्वी में। और याद रखें ये जो समझौता है वो किसके मध्य हुआ? हीरालाल शास्त्री और जयपुर के राजा मानसिंह द्वितीय के प्रधानमंत्री मिर्जा इस्माइल के बीच ये समझौता होता है। इसके अलावा याद रख सकते हैं मिर्जा इस्माइल को आधुनिक जयपुर का निर्माता कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, आधुनिक जयपुर का निर्माता।
आधुनिक जयपुर का निर्माता किसे कहा जाता है? मिर्जा इस्माइल को कहा जाता है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number B, Mirza Ismail. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, जब जयपुर प्रजामंडल ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लिया तो किसके नेतृत्व में आज़ाद मोर्चे का गठन किया गया? ऑप्शन आपको दिए गए हैं मोहनदास भकाना, साधु सीताराम दास, बाबा हरीश चंद्र और मोहन सिंह मेहता। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number C, Baba Harishchandra. Gentleman agreement समझौते के अनुसार मिर्जा इस्माइल ने उत्तरदायी शासन स्थापित करने का आश्वासन दिया, जबकि हीरालाल शास्त्री ने प्रजामंडल द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेने की घोषणा की। वेरी इंपॉर्टेंट, अभी हमने डिस्कस किया कि जेंटलमैन एग्रीमेंट जो है वो किसके बीच हुआ था? हीरालाल शास्त्री और जयपुर के राजा मानसिंह द्वितीय के प्रधानमंत्री मिर्जा इस्माइल के बीच ये समझौता हुआ था। तो इस समझौते के दौरान मिर्जा इस्माइल ने उत्तरदायी शासन स्थापित करने का आश्वासन दिया, जबकि हीरालाल शास्त्री ने प्रजामंडल द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लेने की घोषणा की। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। इस प्रकार इस समझौते से नाराज होकर बाबा हरीश चंद्र ने चिरंजी लाल मिश्र, विजय देशपांडे व मुक्तिलाल मोदी के साथ मिलकर के इस समझौते के विरोध में 1942 में जयपुर में आज़ाद मोर्चे का गठन किया। किसका गठन किया? आज़ाद मोर्चे का। और आज़ाद मोर्चे का जो गठन है वो कब किया जाता है? 1942 ईस्वी में। और याद रखें, बाबा हरीश चंद्र ने चिरंजी लाल मिश्र, विजय देशपांडे और मुक्तिलाल मोदी के साथ मिलकर के इस आज़ाद मोर्चे का गठन किया था 1942 ईस्वी में। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी, बाबा हरिश्चंद्र। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, बाबा हरिश्चंद्र, चिरंजी लाल मिश्र, विजय देशपांडे और मुक्तिलाल मोदी का संबंध किससे था? ऑप्शन आपको दिए गए हैं मेव आंदोलन, राजपुताना संघ, प्रताप सभा और आज़ाद मोर्चा। अभी हमने डिस्कस किया कि बाबा हरिश्चंद्र ने चिरंजी लाल मिश्र, विजय देशपांडे और मुक्तिलाल मोदी के साथ मिलकर के जयपुर में 1942 ईस्वी में आज़ाद मोर्चे का गठन किया था। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी, आज़ाद मोर्चा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर, किसकी मध्यस्थता से आज़ाद मोर्चे का जयपुर प्रजामंडल में 1945 में विलय हुआ? वेरी इंपॉर्टेंट, जयपुर प्रजामंडल में आज़ाद मोर्चे का विलय कब किया जाता है?
ईस्वी में। ऑप्शन आपको दिए गए हैं जयनारायण व्यास, लाल बहादुर शास्त्री, जवाहरलाल नेहरू और हीरालाल शास्त्री। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है option number A Jaynarayan Vyas. Jaynarayan Vyas की मध्यस्थता से आज़ाद मोर्चे का जो विलय है जयपुर प्रजामंडल में वो कब होता है? 1945 ईस्वी में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर एक और बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने। राजस्थान में किस रियासत के मंत्रिमंडल ने सर्वप्रथम देवी शंकर तिवारी को गैर सरकारी सदस्य के रूप में शामिल किया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपको पूछा गया है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं जोधपुर रियासत, जयपुर रियासत, मेवाड़ रियासत और धौलपुर रियासत। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी जयपुर रियासत। 1945 में आज़ाद मोर्चे का जयपुर प्रजामंडल में विलय के बाद 1946 ईस्वी में, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 1946 ईस्वी में देवी शंकर तिवारी को जयपुर रियासत के मंत्रिमंडल में गैर सरकारी सदस्य के रूप में सम्मिलित किया गया। कब किया गया? 1946 ईस्वी में। और किसे किया गया? देवी शंकर तिवारी को। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी जयपुर रियासत। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर। जयपुर प्रजामंडल आंदोलन के दौरान जयपुर रियासत के दीवान वीटी कृष्णामाचारी के द्वारा महाराजा की ओर से संवैधानिक सुधारों की घोषणा कब की गई? ऑप्शन आपको दिए गए हैं 1946, 1947, 1948, 1949। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है ऑप्शन नंबर सी 1948। आगे चल कर के 1948 ईस्वी में जयपुर महाराजा की ओर से दीवान वीटी कृष्णामाचारी ने संवैधानिक सुधारों की घोषणा की। किसकी घोषणा की? संवैधानिक सुधारों की जो घोषणा है वो कब की जाती है? 1948 ईस्वी में। जयपुर के महाराजा की ओर से संवैधानिक सुधारों की घोषणा किसके द्वारा की गई? वीटी कृष्णामाचारी, जो कि जयपुर राज्य के दीवान थे। और याद रखें 1948 ईस्वी में ही जयपुर प्रजामंडल द्वारा भूमि सुधार के लिए प्रतिवेदन प्रस्तुत किया गया। वेरी इंपॉर्टेंट, भूमि सुधारों के लिए प्रतिवेदन आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, भूमि सुधार प्रतिवेदन। ये भूमि सुधार प्रतिवेदन जो है वो कब प्रस्तुत किया गया? 1948 ईस्वी में प्रस्तुत किया गया, जिसे भूमि सुधारों के इतिहास में मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, आप यहाँ से नोट कर सकते हैं क्या कहा जाता है इसे? भूमि सुधारों के इतिहास में मैग्ना कार्टा कहा जाता है। मैग्ना कार्टा का मतलब होता है विस्तृत अधिकार पत्र। और आगे चल कर के 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास, 30 मार्च आप यहाँ से नोट कर सकते हैं, 30 मार्च 1949 को जयपुर रियासत का संयुक्त राजस्थान में विलय कर दिया गया और इस प्रकार से वरद राजस्थान बनता है, जिसका प्रधानमंत्री किसे बनाया जाता है? हीरालाल शास्त्री को। इस प्रकार से जयपुर प्रजामंडल कंप्लीट होता है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, कल मिलते हैं कुछ और नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।